Hello friends, welcome to BPSC Darpan. आज हम लोग यहाँ पर eduteria current affairs का फर्स्ट practice set का स्टडी करेंगे। यह हमारा अगस्त 2024 तक का current affairs है और यह जो current affairs है बुक है जो दो दिन पहले ही लॉन्च किया गया है। तो चलिए हम इसका 50 क्वेश्चंस जो यहाँ पर current affairs का दिया हुआ है ऑब्जेक्टिव टाइप में, उसका हम स्टडी करते हैं, जो आपके आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में यूरोपीय संघ की यूरोपीय परिषद के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? यह चुना गया है एंटोनियो कोस्टा को। हाल ही में अचानक आई बाढ़ के कारण खबरों में रहा न्योमा चुसुल क्षेत्र किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश में स्थित है? तो यह लद्दाख में स्थित है। चौथी बिम्स्टेक सुरक्षा प्रमुखों की बैठक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह म्यांमार के नेपिडो नेपिडो में आयोजित किया गया। नेपिडो म्यांमार का एक शहर है जिसमें आयोजित किया गया है। यह कथन सत्य है। यहाँ भारत का प्रतिनिधित्व रक्षा सचिव गिरिधर अरमाने ने किया था, यह गलत है। तो आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, केवल एक ही सही है। 27 जुलाई से 9 अगस्त 2024 के बीच आयोजित अभ्यास खान क्वेस्ट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यहाँ भारत और मंगोलिया के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास, यह गलत है या नहीं है। यह मंगोलिया की राजधानी उलान बटोर में आयोजित किया गया था, यह सही है। तो आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो। हाल ही में कौन सा देश अपने संपूर्ण जीव जंतुओं की चेकलिस्ट तैयार करने वाला विश्व का पहला देश बन गया है? यह भी भी है, याद रखेंगे। इसका आंसर है ऑप्शन बी, भारत। भारत वह पहला देश बन गया है दुनिया में जो अपने यहाँ जितने भी जीव जंतु हैं सबका एक चेकलिस्ट तैयार कर रहा है। हाल ही में किस संगठन ने भारत की हरित हाइड्रोजन पहल का समर्थन करने के लिए 1.5 बिलियन डॉलर का ऋण को मंजूरी दी है? यह है विश्व बैंक। विश्व बैंक ने भारत को, भारत के हाइड्रोजन जो मिशन चल रहा है, हरित हाइड्रोजन मिशन चल रहा है, उसके सपोर्ट के लिए 1.5 बिलियन डॉलर का मदद ऋण दिया है। मलेशिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट किनाबालू पर विजय पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? यह है लक्ष्मी झा।
संयुक्त राष्ट्र की किस एजेंसी ने हाल ही में वार्षिक विश्व ड्रग रिपोर्ट जारी किया है? यह जारी किया है यूएनओडीसी ने। यहाँ पर आपको मैच करना है राज्य और उसके राज्यपाल। तो है तेलंगाना के राज्यपाल है जिष्णुदेव वर्मा, तो ये है आंसर। सिक्किम के राज्यपाल है ओम प्रकाश माथुर। झारखंड के राज्यपाल हैं प्रेजेंट में संतोष कुमार गंगवार और छत्तीसगढ़ के राज्यपाल हैं रमन डेका। भारत मंगोलिया संयुक्त सैन्याभ्यास नोमैडिक एलिफेंट का सोलहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया है? यह किया गया है उमरोई मेघालय में। तो यहाँ पर आप एक और क्वेश्चन याद रखेंगे कि सिंपल से ये पूछेगा भारत और मंगोलिया के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास का जो सोलहवां संस्करण हुआ है उसका क्या नाम है? तो यह होता है नोमैडिक एलिफेंट। जुलाई 2024 में आइडियाज फॉर लाइफ पहल किसने शुरू किया है? यह शुरू किया है केंद्रीय पर्यावरण एवं जल जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने। ऑप्शन ए आपका आंसर है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का दूसरा स्पेस पोर्ट कहाँ स्थापित किया जाएगा? यह भी वीवीआई क्वेश्चन है। यह तमिलनाडु में स्थापित किया जाएगा। हाल ही में किस सरकारी एजेंसी ने संपूर्णता अभियान शुरू किया है? वह एजेंसी है नीति आयोग। आप कमेंट्स करके बताएंगे जो नीति आयोग आज नाम है जिस एजेंसी का, उससे पहले उसका क्या नाम था? हाल ही में समाचार पत्रों में चर्चित जंक डीएनए क्या है? डीएनए के गैर कोडिंग क्षेत्र, डीएनए में जो गैर कोडिंग क्षेत्र होता है उसे ही जंक डीएनए कहा जाता है। हाल ही में प्लास्टिक रिसाइकलिंग और स्थिरता पर वैश्विक सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया गया है? यह नई दिल्ली में किया गया है।
नेपाल में नई सरकार के गठन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। केपी शर्मा ओली को दूसरी बार नेपाल का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया, यह गलत है, क्योंकि केपी शर्मा ओली को नेपाल का चौथी बार फोर्थ टाइम जो है प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। ये जो केपी शर्मा ओली जो भी प्रधानमंत्री बने, किस किस गठ सरकार पार्टी के गठबंधन से बने हैं, सरकार बनी है नेपाल में, तो यहाँ पर लिखा है नई सरकार नेपाल एक कम्युनिस्ट पार्टी एकीकृत मार्क्सवादी लेनिनवादी सीपीएन यूएमएल जो पार्टी का नाम है और नेपाली कांग्रेस एनसी के गठबंधन से सरकार बनी है, जिसके प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली चौथी बार बने हैं। तो यह लाइन सही है, ये गलत था। नेक्स्ट है, नई सरकार का गठन प्रतिनिधि सभा में पुष्प कमल दहल प्रचंड द्वारा विश्वास मत हारने के बाद हुआ है। मतलब जो केपी शर्मा ओली प्रधानमंत्री बने हैं वो पुष्प कमल दहल के स्थान पर बने हैं, क्योंकि पहले पुष्प कमल दहल प्रचंड, प्रचंड जो है प्रधानमंत्री थे और वह लोकसभा में अपना विश्वास मत खो दिए। ठीक है, तो यह कथन भी सही है। तो आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, दो और तीन सही है और एक गलत है। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा 2023 के लिए दुनिया में रहने के लिए सबसे अच्छी जगह किस शहर को घोषित किया गया है? वह क्या गया है? वियना को। जुलाई 2024 तक भारतीय सेना और मंगोलियाई सेना के बीच नोमैडिक एलिफेंट संयुक्त अभ्यास के कितने संस्करण आयोजित हुए हैं? तो यह सोलहवां संस्करण, सोलह संस्करण आयोजित हो चुके हैं। सोलहवां संस्करण जुलाई 2024 में हुआ था। जैसे कि आप जानते हैं, यहाँ से दो तीन क्वेश्चन हैं कि कैमा संस्करण था सोलहवां, और भारत और मंगोलिया के सेना के बीच कौन सा सैन्य अभ्यास होता है? तो नोमैडिक एलिफेंट है, जैसे कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ। किस देश ने दुनिया का पहला होलोग्राफिक थ्री डी तकनीक युक्त बैंक नोट लॉन्च किया है? वह देश है जापान। कहाँ पर दुनिया के सबसे पुराने ज्ञात गुफा की खोज हुई है? यह इंडोनेशिया के सुलावेसी द्वीप पर दुनिया के सबसे पुराना सबसे पुराना गुफा की खोज हुई है। किस देश ने हाल ही में उन्नत पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E L O S four की लॉन्च की है? तो वह देश है जापान।
यूनेस्को द्वारा हाल ही में कौन सी पहली शुरू की गई थी? यूनेस्को द्वारा हाल ही में कौन सी पहल शुरू की गई थी? तो यह आपका going together for youth creative and well being, यह शुरुआत जो है यूनेस्को द्वारा हाल ही में किया गया है। नाटो के अगले महासचिव के रूप में किसे नियुक्ति, नियुक्त किया गया है? मतलब नाटो के जो महासचिव कौन बने हैं? तो यह हैं मार्क रूटे। उसी को, मार्क रूटे को नाटो का महासचिव नियुक्त किया गया है। एशिया के सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर निर्माण सुविधा का उद्घाटन कहाँ किया गया है? या कह सकते हैं एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर निर्माण फैक्ट्री कहाँ लगाई गई है? तो यह लगाई गई है तुमकुरु, कर्नाटक में। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का वर्तमान महानिदेशक कौन है? यह है डॉक्टर अजय माथुर। और जैसा कि आप जानते होंगे कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय गुड़गांव भारत में है। विश्व की पहली मिस एआई कौन बनी है? तो यह बनी है केंजा लेली। हाल ही में समाचार पत्रों में देखा गया एंटारेस क्या है? यह एंटारेस जो है लाल आदि दानव तारा है। 15 जुलाई 2024 को चौथी बार नेपाल के प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? यह केपी शर्मा ओली शपथ ली है। हाल ही में जुलाई 2024 में किस देश ने समलैंगिकता को अपराध घोषित करने वाला एक मसौदा कानून अपनाया है? यह देश है बुर्किना फासो। पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप से जुड़ी हालिया गोलीबारी की घटना कहाँ हुई है? मतलब अमेरिका के किस शहर में हुई है? तो ये अमेरिका की पेनिसिल्वेनिया शहर में हुई है, जहाँ पर जैसे कि आप जानते भी होंगे डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर गोलियाँ चलाई गई थी एक शख्स के द्वारा।
हाल ही में कौन सा देश पशुधन उत्सर्जन कार्बन कर लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो वह देश है डेनमार्क। दुनिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सैन्य अभ्यास rim of the Pacific RIMPAC कहाँ आयोजित किया गया है? तो यह संयुक्त राज्य अमेरिका में आयोजित किया गया है। हाल ही में नीदरलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है डिक सॉफ। नीदरलैंड के नए प्रधानमंत्री डिक सॉफ को बनाया गया है। हाल ही में इसरो द्वारा reusable landing vehicle R L V Lex zero two के लैंडिंग परीक्षण को सफलतापूर्वक पूरा किया गया है। इस आर एल वी को क्या नाम दिया गया है? इसे पुष्कर दिया गया है, पुष्पक दिया गया, जैसे कि आप यह पुष्पक लिया गया है पुष्पक विमान से जो रावण के पास था, इसलिए उसका नाम पुष्पक रखा गया है। किस राज्य ने मुख्यमंत्री माझी लड़की बहिन योजना शुरू किया है? यह राज्य है महाराष्ट्र। भारत ने कितने साल बाद टी ट्वेंटी विश्व कप खिताब जीता है? तो मतलब टी आईसीसी विश्व कप का टी ट्वेंटी, टी ट्वेंटी वहाँ भूल चुका है, मिसप्रिंट है। टी ट्वेंटी विश्व कप कितने साल बाद जीता है? तो तेरह साल बाद जीता है। जैसे कि आप जानते हैं भारत ने ऑस्ट्रेलिया को हरा कर इस बार टी ट्वेंटी विश्व कप जीता है। और आईसीसी का जो वनडे विश्व कप था जो भारत में ही आयोजित हुआ था, जिसे ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हरा करके जीत लिया था। जुलाई 2024 में नई दिल्ली में ग्लोबल इंडिया एआई समिट का उद्घाटन किसने किया? यह अश्विनी वैष्णव जी ने किए थे। भारत में छियालीसवीं यूनेस्को विश्व धरोहर समिति की बैठक कहाँ आयोजित करने का फैसला किया गया है? यह भारत मंडपम में किया जाएगा, जो नई दिल्ली के प्रगति मैदान में है। कौन तीसरी बार झारखंड के तेरहवें मुख्यमंत्री बने हैं? यह है हेमंत सोरेन जी, जो तेरहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं और यह तीसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं।
महाराष्ट्र के किस जिले में तोपखाना संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है? तो यह नासिक जिले में किए गए हैं। एसबीआई के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? यह श्रीनिवासुलू शेट्टी को एसबीआई के नए अध्यक्ष निर्वाचित किए गए हैं। किस टेनिस खिलाड़ी को बैंक ऑफ बड़ौदा का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? यह सुमित नांगल को नियुक्त किया गया है। दुनिया का सबसे ऊंचा बी आर अंबेडकर की प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया है? यह विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश में किया गया है। किसकी जीवनी स्वर स्वामिनी आशा का हाल ही में मुंबई में विमोचन हुआ है? तो यह आशा भोसले का जीवनी है। भारत के पहले एआई विश्वविद्यालय का कुलपति किसे नियुक्त किया गया है? यह साइमन मार्क को एआई विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया है। भारत का जो है एआई विश्वविद्यालय है, पहला एआई विश्वविद्यालय है जो मुंबई में खुला है और उसका स्थापना 2009 में किया गया था। वह पूर्ण रूप से एक्टिवेट मतलब वर्किंग मॉडल में आ चुका है 2023 में। यह आई विश्वविद्यालय है जो मुंबई में है, यह प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, ये भी याद रखेंगे। पेंशन विभाग ने हाल ही में सरकारी सेवानिवृत्ति लोगों सेवानिवृत्त लोगों के लिए एक ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया है। उस पोर्टल का नाम क्या है? इसका नाम है भविष्य पोर्टल। प्लास्टिक रिसाइकलिंग और स्थिरता पर वैश्विक सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? यह नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। मर्सर की cost of living cities ranking 2024 के अनुसार भारत का सबसे महंगा शहर किसे माना गया है? यह मुंबई को माना गया है। किस राज्य में न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर की तर्ज पर टी स्क्वायर बनाने की घोषणा की गई है? तो राज्य है तेलंगाना। तेलंगाना में टी स्क्वायर बनाया जाएगा। नवीनतम सतत विकास साक्ष्य, नवीनतम सतत विकास लक्ष्य एसडीजी भारत सूचकांक 2023-24 के अनुसार भारत का समग्र एसडीजी स्कोर क्या है? तो यह स्कोर 71 है। और यह हमारा 50 क्वेश्चंस का जो सेट था जो कंप्लीट हो चुका है।
और यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो उसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और आप इस चैनल पर नए हैं तो अभी कभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।